Good morning students, class twelfth. हम लोगों ने उस दिन नॉर्मेलिटी तक पढ़ा था, आज हम लोगों को उसी के आगे पढ़ना है इक्विवेलेंट मास। इक्विवेलेंट मास होता क्या है, इसको तुल्यांकी भार भी बोलते हैं, इसको कैपिटल ई से डोनेट करते हैं। तुल्यांकी भार विमा और मात्रक द्रव्यमान की ही विमा और मात्रक होते हैं। किसी यौगिक का तुल्यांकी भार उसके अणुभार को एन से भाग देने पर ही तुल्यांकी भार निकाला जा सकता है। एन क्या होता है, N positive and negative electrons number होते हैं। इसका फार्मूला होता है E equal to atomic mass upon valency. For example, जैसे हमें सोडियम का इक्विवेलेंट मास निकालना है तो सीधे हम सोडियम की बात करते हैं। सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है और एटॉमिक मास 23 होता है। और इसको बोहर के अकॉर्डिंग अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया जाए तो 281 होता है। इसकी वैलेंसी कितनी आई, 1। हम इसको उसी के अकॉर्डिंग रखेंगे, एटॉमिक मास हमारा 23 है और वैलेंसी कितनी है, 1। डिवाइड करेंगे तो 23 आ जाएगा। एसिडिक का तुल्यांकी भार निकालना हो तो एसिडिक इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए फार्मूला होता है E equal to M upon basicity. Basicity means क्या होता है, एसिड के त्यागे गए इलेक्ट्रॉन्स। जैसे एच टू एस ओ फोर है तो इस, इसका हम कैसे निकालेंगे, तो वही फार्मूला हमारे पास E equal to M upon basicity. M का मतलब मास। अब एच टू एस ओ फोर का मास कितना होता है, 98 अपान वैलेंसी, इसकी कितने इलेक्ट्रॉन्स एसिड कितने त्याग रहा है, 2 इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन, तो 2 अपान इसको डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने पे 49 आ जाएगा। जैसे H two S O four को वाटर की प्रेजेंस में रिएक्शन कराया जाए तो 2 हाइड्रोजन्स पॉजिटिव आयंस दे रहे हैं plus S O four two minus negative ions ले रहे हैं, इसलिए ये बेसिसिटी जो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं उनको क्या बोलते हैं, बेसिसिटी। बेस क्षार का तुल्यांकी भार, बेसिक इक्विवेलेंट मास, इसका फार्मूला होता है E equal to M upon acidic. इसका इस पे एक एग्जांपल जैसे हम देखें एन ए ओ एच, इसको हीट किया जाए तो N plus plus O H minus, O H जो है उसकी क्या है, एसिडिटी है। एसिडिटी मीन्स अगर इसके एग्जांपल पे बात करें हम कि ई एन ए ओ एच का निकालना है हमें एसिडिटी, तो एम अपान एसिडिटी, तो फार्मूले पे रख देंगे। एसिडिटी का मतलब त्यागे गए एसिड के इलेक्ट्रॉन्स, इसमें कितने एसिड त्याग रहा है, एक, तो इसलिए एक से हम डिवाइड कर देंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। एक तुम लोगों को करना है ई सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, इसका इस इसी फार्मूले के अकॉर्डिंग इसका तुम लोगों को करना है। अगला हमें साल्ट इक्विवेलेंट मास, लवण का तुल्यांकी भार कैसे निकालेंगे, इसमें इसका फार्मूला होता है E equal to M upon धन आयनों की संख्या। जैसे ई एन ए सी एल का निकालना हमें लवण का तुल्यांकी भार, तो एम अपान वन हमने क्यों रखा, तो एन ए सी एल को हीट किया तो N A plus plus C L minus, मतलब धन आयन क्या है, प्लस है, एक है, तो इसलिए हमने एम अपान वन रख दिया। इसी तरह सी ए सी ओ थ्री का इसी तरह से मतलब सब में किसी में भी करना है, इस तरह डिवाइड करके हम निकाल सकते हैं। अगला हम लोगों को पढ़नी पढ़ना है mole fractions. What is mole fractions क्या होता है, किसी घटक की मोलों की संख्या तथा कुल मोलों की संख्या का तथा कुल मोलों की संख्या का अनुपात उस घटक की विलयन में मोल प्रभाज कहलाता है। इसका फार्मूला होता है घटक ए का मोल प्रभाज, इसको एक्स ए से डोनेट करते हैं, X A equal to N A upon N A plus N B. घटक बी का मोल प्रभाज X B equal to N B upon N A plus N B. अगला हम लोगों को पढ़ना है mass percentage. What is mass percentage क्या होता है, इसको हम हिंदी में बोलते हैं द्रव्यमान प्रतिशत। प्रति 100 ग्राम विलयन में उपस्थित किसी घटक की द्रव्यमान उसकी द्रव्यमान प्रतिशत कहलाता है। जैसे घटक ए की द्रव्यमान प्रतिशतता क्या है, W A into hundred upon W A plus W B. अगली हमें हेडिंग पढ़नी है वॉल्यूम परसेंटेज। वॉल्यूम परसेंटेज क्या होता है, प्रति 100 एम एल विलयन में उपस्थित किसी घटक का आयतन उसका आयतन प्रतिशतता कहलाता है। घटक ए का आयतन प्रतिशत फार्मूला क्या होता है, V A into hundred upon V A plus V B. अब हमें निकालना है P P M. P P M मतलब पी पी एम, अगली हेडिंग पढ़नी, पी पी एम क्या होता है, पास्ट पर मिलियंस। इसमें इसका भाग प्रति 10 लाख होता है। इसकी डिफिनीशन इसी आ, मास परसेंटेज और वॉल्यूम परसेंटेज के अकॉर्डिंग है। जहाँ पे हम यहाँ पे 100 ग्राम विलयन रखे हैं वहाँ पे हम 10 लाख रख देंगे और द्रव्यमान के लिए निकाल लेंगे, और आयतन के लिए निकालना है वहाँ पे खाली जहाँ पे हमने 100 एम एल रखा है वहाँ पे हम टेन के प्रति 10 लाख रख देंगे, बस आ जाएगा। इस पर एक फार्मूला होता है घटक ए की पीपीएम निकालने के लिए द्रव्यमान में, तो फार्मूला होता है डब्ल्यू ए इंटू टेन के power six upon W A plus W B. अब घटक ए के पीपीएम आयतन के लिए निकालना हो तो वी ए इंटू टेन की power six upon V A plus V B. इसी तरह एक न्यूमेरिकल हमको इसी फार्मूले पर सॉल्व करना कह रहा है कि उस विलयन की, इस विलयन की मोलता कि उस विलयन की मोलरता की गणना कीजिए जिसमें 5 ग्राम एन ए ओ एच और 540 एम एल विलयन में घुला हुआ है। तो सबसे पहले हमें देखना है हमारे पास क्या क्या दिया है। ग्राम डब्ल्यू बी मतलब 5 ग्राम दिया है, डाटा गिवन में डब्ल्यू बी कितना दिया है 5 ग्राम। वी हमारे पास वॉल्यूम कितना दिया है 450 एम एल दिया हुआ है। हमें निकालना क्या है, मोलरता मतलब एम बी निकालना है, एम निकालना है और एम बी के भी निकालना है। तो डब्ल्यू हमारे पास फार्मूला होता है M equal to W B into thousand upon M B into V M L में, किसमें, एम एल में। अब वी एम एल में निकालना है तो सबसे पहले इसके लिए हमारे पास फार्मूला रखेंगे। अब एम बी मतलब क्या होता है, मोलर मास। मोलर मास किसका निकालना है, हमारे पास सोडियम दिया है तो मोलर मास निकालने के लिए सोडियम का कितना होता है निकालेंगे तो 40 आ जाएगा। तो M equal to five into thousand upon forty upon four fifty रख देंगे, पूरा इस इंटू के इंटू करेंगे। इंटू करने के बाद पूरी डिवाइडेशन करने के बाद आंसर इसका कितना आएगा, zero point two seven eight M mole प्रति लीटर में आएगा। और उसको आ, सरल भाषा में लिखेंगे तो zero point two seven eight M आ जाएगा। अगला एक क्वेश्चन है कि two point five gram ethanoic acid के 75 ग्राम बेंजोइक में विलयन की मोललता की गणना करो। तो डाटा गिवन सबसे पहले ए, हमारे पास ए का मतलब क्या होता है, हमने उस पहले हम लोगों ने पढ़ा विलयन, विलायक, और बी का मतलब विलय। अब बेंजीन है हमारे पास और बी, तो डब्ल्यू बी हमारे पास कितना दिया है 2.5 ग्राम, और डब्ल्यू ए कितना दिया है 75 ग्राम। एम निकालना है तो स्मॉल एम इक्वल टू मतलब मोललता, W B into thousand upon M B into W A काहे में ग्राम में हम रखेंगे उसी फार्मूले पे, तो two point five into thousand upon sixty into seven seventy five रख देंगे, इंटू करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा हमारा zero point five five M आ जाएगा हम लोगों का आंसर।